हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे youtube channel पे। दोस्तों आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं atomizer के बारे में कि atomizer या जिसे sprayer भी बोला जाता है वो कैसे काम करता है। atomizer आपने अपनी डेली लाइफ में देखा होगा, कहाँ कहाँ देखा है? अच्छा अभी डिओड्रेंट तो लगाते हो ना, डिओड्रेंट क्या है, डिओड्रेंट में क्या लगा है? atomizer. जब आप उसका बटन दबाते हो तो डिओड्रेंट आपकी बॉडी पे स्प्रे होता है ना, तो बस सिंपल। अच्छा, नाई की दुकान पे तो गए होंगे, आपने देखा होगा कि नाई जो है आपके बालों पे स्प्रे करता है पानी, तो वो पानी जो स्प्रे कर रहा है वो भी क्या है, एक atomizer की तरह ही काम करता है, वो भी atomizer ही है। और आज हम इसी के बारे में पढ़ेंगे। हमने देखा तो बहुत जगह है, ठीक है, खेतों में स्प्रे करते हैं तो वहाँ भी क्या यूज़ किया जाता है, उसमें भी atomizer जैसा ही मैकेनिज्म एक होता है। तो आज की इस क्लास में यही हम डिस्कस करेंगे बच्चों के atomizer किस तरह से वर्क करता है। atomizer बेसिकली एक डिवाइस है जिससे हम किसी भी लिक्विड को छोटी-छोटी ड्रॉपलेट्स में कन्वर्ट कर देते हैं। किसी भी लिक्विड को किस में कन्वर्ट कर देते हैं, छोटी-छोटी ड्रॉपलेट्स में कन्वर्ट कर देते हैं, liquid to small small droplets, ठीक है, उसे atomizer बोलते हैं। और atomizer बेसिकली एक एप्लीकेशन है Bernoulli's principle, ठीक है, it is basically an application of Bernoulli principle. अब Bernoulli's principle क्या है ऑलरेडी आप लोगों ने डिस्कस किया हुआ है, फिर भी एक बार बता देता हूं भाई। Bernoulli's principle बोलता है कि किसी भी लिक्विड में जो pressure energy per unit volume होगी, pressure energy per unit volume plus kinetic energy per unit volume plus potential energy, potential energy per unit volume, इन तीनों का सम क्या होगा, कांस्टेंट होगा। तो ये आपका Bernoulli's principle है कि तीन एनर्जीज जो ये हमारी होती हैं, pressure energy per unit volume, kinetic energy per unit volume और potential energy per unit volume, इन तीनों एनर्जीज का सम हमेशा कांस्टेंट होता है। किसके केस में, बर्नौली, किसी भी लिक्विड के केस में, ठीक है जी। तो यही प्रिंसिपल यहाँ पे बेसिकली यूज होता है atomizer में। तो atomizer में कैसे यूज होता है ये प्रिंसिपल, वो देखेंगे। तो ये डायग्राम आपके सामने है, ठीक है, एक atomizer का डायग्राम है ये, आप देख सकते हो, एक atomizer का डायग्राम आपके सामने है।
ठीक है, this is the diagram of atomizer. अब ये काम कैसे करता है देखो, atomizer में नीचे हमारे पास एक कंटेनर है, ठीक है, जिसमें लिक्विड भरा हुआ है, ठीक, और यहाँ पे उसके बाद एक ये पतला सा वर्टिकल पाइप है जो ऊपर की तरफ जा रहा है। क्या लगा है इसमें एक, ये क्या लगा है आपका, एक वर्टिकल पाइप जो ऊपर की तरफ जा रहा है। उसके बाद यहाँ एक नोजल है, ये एक नोजल है, नोजल आपको पता है एक बारीक सा होल, और ये हमारा हॉरिजॉन्टल पाइप है। यहाँ पे क्या लगा है, एक हॉरिजॉन्टल पाइप, ठीक है। अब ये काम कैसे करता है जरा ध्यान से समझें। ये हमारा एक एयर बैलून है, यहाँ पे क्या है ये रब एयर बैलून जिसमें अंदर हवा भरी हुई है और ये रबड़ से बना है बेसिकली, इसे आप बोल सकते हो रबड़ बैलून, रबड़ बैलून, ठीक है ना। अब ये काम कैसे करता है देखो, जब आप इस रबड़ बैलून को दबाते हो तो इसके अंदर जो हवा है, जब आप इस रबड़ बैलून को दबाते हो तो क्या होगा, इसके अंदर जो हवा है उसकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाती है और हवा ऐसे आगे की तरफ जाती है, ठीक है। क्या होता है, हवा की काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाती है और वो आगे की तरफ जाती है। लेकिन यहाँ कंटेनर के अंदर जो हवा है उसकी काइनेटिक एनर्जी नहीं बढ़ी है, तो इस वजह से अगर मैं यहाँ दो पॉइंट लेता हूँ, जैसे यहाँ पे ये मैंने पॉइंट लिया ए और यहाँ मैं ले लेता हूँ अंदर कंटेनर के एक पॉइंट बी। अब इन दो पॉइंट्स को अगर मैं कंसीडर करूँ बेटा तो क्या मुझे पता लगता है, जब इन दो पॉइंट्स को मैं कंसीडर करता हूँ तो एट पॉइंट ए, अगर मैं पॉइंट ए की बात करता हूँ, then what is happening basically at point A the kinetic energy of air increases, ठीक है। अब पॉइंट ए पे काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज हो रही है, लेकिन हमने अभी अभी Bernoulli's principle पढ़ा है कि प्रेशर एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी, इन तीनों का सम हमेशा फिक्स रहता है। तो अगर काइनेटिक एनर्जी बढ़ी है तो इसका मतलब है भैया प्रेशर एनर्जी कम हुई होगी पक्का, ठीक है। मतलब प्रेशर और पोटेंशियल एनर्जी में इनकी वैल्यूज पक्का क्या हुई होंगी, कम हुई होंगी। तो ऑब्वियस सी बात है अगर काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी तो प्रेशर एनर्जी पक्का कम होगी। तो यहाँ पे यही चीज आएगी, क्योंकि काइनेटिक एनर्जी एयर की इंक्रीज हो गई तो इससे क्या होगा, प्रेशर जो है वो डिक्रीज होगा, ठीक है। यानी कि पॉइंट ए पे एयर का जो प्रेशर है वो डिक्रीज हो जाएगा काइनेटिक एनर्जी बढ़ने से। सिमिलरली अगर मैं पॉइंट बी की बात करता हूं, at point B, point B पे जो काइनेटिक एनर्जी है उसमें तो कोई फर्क नहीं आया एयर की, क्योंकि यहाँ पे तो एयर मूव नहीं कर रही। तो पॉइंट बी पे जो प्रेशर है वो किसके इक्वल है, बेसिकली एटमॉस्फेरिक प्रेशर के इक्वल है हवा का, एटमॉस्फेरिक pressure, यानी कि पॉइंट बी पे जो एयर है वो तो लिक्विड के ऊपर जो प्रेशर लगा रही है वो किसके इक्वल है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर के इक्वल है, ठीक है। लेकिन पॉइंट ए पे जो प्रेशर था वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर से कम हो चुका है, यानी कि मैं कह सकता हूं कि pressure at point A is less than the pressure at point B. तो पॉइंट बी पे बेटा प्रेशर ज़्यादा है, तो अगर पॉइंट बी पे प्रेशर ज़्यादा है तो उससे क्या होगा, अगर पॉइंट बी पे, ये जो हमारा पॉइंट बी है, अगर इस पॉइंट बी पे प्रेशर ज़्यादा है तो अल्टीमेटली ये प्रेशर ज़्यादा होने से एयर का लिक्विड को ये पुश करेगा, और जैसे ही लिक्विड को पुश करेगा तो लिक्विड जो है ऊपर की तरफ चढ़ना शुरू हो जाएगा, high pressure to low pressure, क्योंकि पॉइंट बी पे प्रेशर ज़्यादा है और पॉइंट ए पे प्रेशर कम है, तो हमारा जो लिक्विड है वो इस पाइप में ऊपर की तरफ जाना शुरू हो जाएगा प्रेशर डिफरेंस की वजह से, ठीक है ना। एक सक्शन क्रिएट हो जाएगा, जैसे तुम लोग फ्रूटी पीते हो तो स्ट्रॉ से जब हम कोल्ड ड्रिंक पीते हैं तो हम भी क्या क्रिएट करते हैं, एक सक्शन क्रिएट करते हैं ना प्रेशर डिफरेंस से। तो ऐसे ही यहाँ पे एक सक्शन क्रिएट हो जाएगा, क्या क्रिएट हो जाएगा, एक सक्शन जो है क्रिएट हो जाएगा, और जिसकी वजह से लिक्विड जो है वो ऊपर की तरफ, लिक्विड जो है यहाँ पे ऊपर की तरफ जाना शुरू कर देगा। जैसे जैसे लिक्विड ऊपर जाएगा, और ऊपर क्योंकि हवा तेज चल रही है अंदर, यहाँ पे एयर तेज चल रही है, तो लिक्विड जो है जैसे यहाँ ऊपर पहुंचेगा तो एयर इस लिक्विड को छोटे छोटे ड्रॉपलेट्स में तोड़ देगी और ये एनवायरनमेंट में बाहर आ जाएंगे ड्रॉपलेट्स, और इस तरह से जो है ये वर्क करता है। टाइनी टाइनी ड्रॉपलेट्स हमें एनवायरनमेंट में मिलती हैं नोजल से। तो ये है सिंपल सी वर्किंग किसकी, atomizer की। तो I hope आप लोगों को ये वीडियो समझ में आई। अगर वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आप नए हो कमेंट बॉक्स में बताएं वीडियो कैसी लगी। सिंपल सा प्रिंसिपल था भाई, Bernoulli's principle. जैसे ही आप इसको जो यहाँ पे इस बैलून को जैसे ही आप पुश करते हो, देखो बेसिकली हो क्या रहा है, जब आप इस बैलून को दबाते हो तो यहाँ पे एयर की काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाती है। काइनेटिक एनर्जी बढ़ने से यहाँ पे जो प्रेशर है वो डिक्रीज हो जाता है, pressure at this point B. तो यहाँ जो रीजन है वो हाई प्रेशर वाली रीजन है, हाई प्रेशर, और ऊपर जो रीजन है वो लो प्रेशर वाली रीजन है, ठीक है। तो ऑटोमेटिकली हमारा liquid high pressure to low pressure चला जाता है। जैसे लिक्विड ऊपर जाता है तो हवा की से इसका कोलिजन होता है, कोलिजन होने से लिक्विड जो है छोटे-छोटे ड्रॉपलेट्स में कन्वर्ट हो जाता है। तो ये थी आज की वीडियो, उम्मीद है आपको वीडियो समझ में आई होगी। अगर अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।